Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान भूगोल के टॉपिक वाइज टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, ठीक है, जिसमें राजस्थान भूगोल में अपन ने नौ चैप्टर हैं वो पढ़ लिए हैं। आज अपना इसमें दसवां नंबर का चैप्टर है और चैप्टर का नाम है दोस्तों राजस्थान में कृषि। राजस्थान में कृषि, इस टॉपिक से संबंधित दोस्तों आज मैं आपके लिए टॉप सौ प्रश्न लेकर आया हूं कृषि से संबंधित, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। और अगर आपने पिछली जो नौ क्लासें हैं वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान भूगोल टॉपिक वाइज क्वेश्चन, इस नाम से दोस्तों आप वहाँ पे फोल्डर मिलेगा आपको, तो आप वहाँ जाके पिछली क्लासें हैं वो जरूर देखें। देखिए शुरू करते हैं कृषि से संबंधित पहला प्रश्न। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, कृषि को मानसून का जुआ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मानसून का जुआ। मैदानी भागों को कृषि का हृदय हृदय स्थल कहा जाता है, ठीक है। मैदानी भागों को क्या कहा जाता है? कृषि का हृदय स्थल कहा जाता है, क्योंकि यह सर्वाधिक उपजाऊ होता है। यह आपको इसमें याद रखना है, ठीक है दोस्तों। पहला प्रश्न देखिए, राजस्थान में प्रथम योजना के समय किन फसलों का उत्पादन अधिक रहता था? राजस्थान में प्रथम योजना के समय किन फसलों का उत्पादन है वो सर्वाधिक रहता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है खाद्यान्न फसलों का उत्पादन है वो अधिक रहता था। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। खाद्यान्न फसलें कौन कौन सी? जैसे गेहूं, बाजरा, ज्वार, मक्का, जो चावल, ये क्या है? ये खाद्यान्न फसलें हैं। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से किन फसलों के उत्पादन में राज्य में उत्तरोत्तर वृद्धि हो रही है? बताइए, किन फसलों के उत्पादन में राज्य में उत्तरोत्तर वृद्धि हो रही है? राइट आंसर हो जाएगा वो है तिलहन का, ठीक है, तिलहन की दोस्तों वृद्धि हो रही है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान में कृषि जोतों का औसत आकार कितना है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। राजस्थान में कृषि जोतों का औसत आकार है वो कितना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें तीन पॉइंट छियानवे हेक्टेयर, तीन पॉइंट छियानवे हेक्टेयर। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें राजस्थान में जागीरदारी प्रथा का अंत करने के लिए कानून कब बनाया गया? राजस्थान में जागीरदारी प्रथा का अंत करने के लिए कानून है वो कब बनाया गया? तो ये बनाया गया दोस्तों उन्नीस सौ बावन को। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उन्नीस सौ बावन को ये बनाया गया। आगे देखिए इसमें राजस्थान, राजस्थान में जागीरदारी एवं विश्वेदारी प्रथा कब समाप्त की गई? राजस्थान में जमींदारी यानी कि जागीरदारी एवं विश्वेदारी प्रथा है वो कब समाप्त की गई? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों इसमें उन्नीस सौ उनसठ में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें उन्नीस सौ उनसठ, ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यह आपको इसमें याद रखना है, ठीक है।
आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें सिक्स नंबर का प्रश्न है, राजस्थान काश्तकारी अधिनियम कब पास किया गया? राजस्थान काश्तकारी अधिनियम है ये कब पास किया गया? ये पास किया गया दोस्तों 1955 में। कब किया गया? 1955 में ये पास किया गया। आगे देखिए इसमें हरित क्रांति का संबंध निम्न में से किससे है? हरित क्रांति का संबंध है वो किससे है? तो दोस्तों खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है हरित क्रांति का संबंध। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए मित्रों इसमें हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? सभी को पता है हरित क्रांति का जनक दोस्तों किसे माना जाता है? तो दोस्तों नॉर्मन ई बोरलॉग को माना जाता है। नॉर्मन ई बोरलॉग को माना जाता है दोस्तों राजस्थान यहाँ पे हरित क्रांति का जनक। और भारत की बात करें तो दोस्तों भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, ये भी आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, तो इस प्रश्न का right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विश्व में हरित क्रांति सर्वप्रथम किस देश में लागू की गई? तो सर्वप्रथम कौन से देश में लागू की गई थी हरित क्रांति? तो दोस्तों वो है मैक्सिको में लागू की गई थी सर्वप्रथम हरित क्रांति विश्व में। Right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें दस नंबर का प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है दोस्तों डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक माना जाता है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए ग्यारह नंबर का प्रश्न है, गहन कृषि जिला कार्यक्रम का संबंध निम्न में से किससे है? गहन कृषि जिला कार्यक्रम का संबंध निम्न में से किससे है? तो किससे है? तो दोस्तों ये हरित क्रांति से है। Right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, पैकेज प्रोग्राम का संबंध किससे है? पैकेज प्रोग्राम का जो संबंध है वो किससे है? तो दोस्तों ये भी हरित क्रांति से संबंधित है दोस्तों पैकेज प्रोग्राम। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ये आपको इसमें याद रखना है। ये प्रश्न है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सभी परीक्षाओं के लिए ये महत्वपूर्ण है राजस्थान की। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, हरित क्रांति जो शब्द है ये दिया था किसने? विलियम गोड ने दिया था। विलियम गोड ने ये हरित क्रांति शब्द दिया था उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। इसके जनक थे विश्व में तो नॉर्मन ई बोरलॉग जो मैक्सिको के थे, और भारत में इसके जनक है एम एस स्वामीनाथन। सर्वाधिक लाभ कौन सी फसल को दिया गया इस हरित क्रांति में? तो दोस्तों गेहूं और चावल को। ठीक है, और सर्वाधिक हानि हुई है वो दोस्तों मोटे अनाज को सर्वाधिक हानि हुई है, जैसे मक्का बाजरा को। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखने हैं। तो इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए दोस्तों, भारत में हरित क्रांति के अंतर्गत गहन कृषि क्षेत्रीय कार्यक्रम कब लागू किया गया?
भारत में हरित क्रांति के अंतर्गत गहन कृषि क्षेत्रीय कार्यक्रम कब लागू किया गया? ये लागू किया गया दोस्तों कब? तो उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में लागू किया गया। उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में ये लागू किया गया। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए दोस्तों, इसमें भारत में हरित क्रांति कब संपूर्ण रूप से लागू की गई? तो संपूर्ण रूप से कब लागू की गई? तो ये लागू की गई थी दोस्तों कब? उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में ये संपूर्ण रूप से लागू की गई। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत में हरित क्रांति में कितनी खाद्यान्न फसलें सम्मिलित की गई? तो कितनी खाद्यान्न फसलें सम्मिलित की गई? तो दोस्तों टोटल इसमें छह खाद्यान्न फसलें हैं वो सम्मिलित की गई थी हरित क्रांति में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारतीय हरित क्रांति में निम्न में से कौन सी फसल सम्मिलित नहीं है? तो कौन सी फसल है वो सम्मिलित नहीं है भारतीय हरित क्रांति में? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए राई, राई है ये भारतीय हरित क्रांति में सम्मिलित फसल नहीं है। बाकी गेहूं, चावल, मक्का है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, भारत में हरित क्रांति में निम्न में से कौन सी फसल सम्मिलित नहीं है? तो कौन सी फसल है वो सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसमें तारामीरा की जो फसल है वो दोस्तों इसमें सम्मिलित नहीं है। बाकी बाजरा, ज्वार, रागी ये फसलें हैं ये इसमें सम्मिलित हैं। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। देखिए कौन कौन सी फसलें हैं, छह, जिसमें से चावल है, गेहूं है, मक्का है, रागी है, बाजरा है और ज्वार, ये छह फसलें हैं वो सम्मिलित की गई थी, बाकी और कोई सम्मिलित नहीं की गई। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा तारामीरा। आगे देखिए, निम्न में से हरित क्रांति में सर्वाधिक उत्पादन फसलों का रहा। तो सर्वाधिक उत्पादन है वो कौन सी फसलों का रहा? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो दोस्तों गेहूं और चावल का सर्वाधिक उत्पादन रहा। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें उन्नीस नंबर का प्रश्न है, किस राज्य में हरित क्रांति सर्वाधिक सफल रही? कौन से राज्य में हरित क्रांति सर्वाधिक फसल रही, सफल रही? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पंजाब में जो हरित क्रांति है वो सर्वाधिक सफल रही। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हरित क्रांति के प्रमुख उद्देश्य क्या रखे गए? हरित क्रांति के जो प्रमुख उद्देश्य हैं वो दोस्तों क्या क्या रखे गए? तो दोस्तों खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि, सिंचाई सुविधा में वृद्धि, कृषि संस्थाओं की स्थापना करना, ये सभी क्या है, ये हरित क्रांति के प्रमुख उद्देश्य थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से पीली क्रांति का संबंध किससे है? दोस्तों श्वेत क्रांति का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, ऐसे ही पीली क्रांति है। तो पीली क्रांति का संबंध है वो किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सरसों से। ठीक है, सरसों के पीले फूल आते हैं ना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए यह आपको इसमें याद रखना है। जो तिलहन से भी माना जाता है ये पीली क्रांति, अगर ऑप्शन में तिलहन आ जाए तो इसमें ये आपको वो करना है, ठीक है। जैसे हरित क्रांति है ये खाद्यान्न फसलों से संबंधित है, श्वेत क्रांति है दोस्तों ये तिलहन सॉरी दुग्ध उत्पादन से है, पीली क्रांति है ये तिलहन उत्पादन से है, नीली क्रांति मछली उत्पादन से है, लाल क्रांति ये दोस्तों मांस और टमाटर उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। रजत क्रांति है ये अंडे के उत्पादन से संबंधित है, और कृष्ण क्रांति ये दोस्तों पेट्रोलियम से संबंधित है, गोल क्रांति आलू से संबंधित है, इंद्रधनुष क्रांति है वो सभी खाद्यान्न फसलों से संबंधित है। ये सभी आपको याद रखने हैं, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, भूरी क्रांति का संबंध किससे है? भूरी क्रांति का जो संबंध है वो किससे है? तो ये है दोस्तों खाद्यान्न प्रसंस्करण से, खाद्यान्न प्रसंस्करण से संबंधित है ये भूरी क्रांति। राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, गुलाबी क्रांति में किसके उत्पादन का लक्ष्य रखा गया? गुलाबी क्रांति में किसके उत्पादन का लक्ष्य रखा गया? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों झींगा का। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, झींगा का लक्ष्य रखा गया। आगे देखिए, गोल्डन फाइबर किसे कहा जाता है? दोस्तों गोल्डन फाइबर है ये किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है किसे? तो जूट को गोल्डन फाइबर कहा जाता है। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 25 नंबर प्रश्न है, एक ही खेत में एक समय पर दो या अधिक फसल का उत्पादन करना क्या कहलाता है? एक ही खेत में एक समय पर दो या दो से अधिक फसल उत्पादन करना क्या कहलाता है? तो दोस्तों ये कहलाता है क्या? मिश्रित फसल कहलाता है। क्या कहलाता है? मिश्रित फसल कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, निम्न में से पहाड़ी ढलान पर अपरदन को रोकने के लिए कौन सी कृषि पद्धति अपनाई जाती है? निम्न में से पहाड़ी ढलान पर अपरदन को रोकने के लिए कौन सी कृषि पद्धति अपनाई जाती है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें समोच्च कृषि पद्धति अपनाई जाती है। कौन सी कृषि पद्धति? समोच्च कृषि पद्धति है वो अपनाई जाती है। ये आपको इसमें याद रखना है। अच्छा प्रश्न है ये, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें राजस्थान में पान की खेती सर्वाधिक कहाँ की जाती है? पान की खेती सर्वाधिक कहाँ पर की जाती है? तो ये की जाती है दोस्तों करौली के अंदर पान की खेती की जाती है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें राजस्थान के करौली जिले में पाई जाने वाली सॉरी राजस्थान के करौली जिले में की जाने वाली पान की खेती स्थानीय रूप से क्या कहलाती है? तो स्थानीय रूप से पान की खेती को करौली जिले में क्या बोलते हैं? तो दोस्तों वहां पर उसको बोलते हैं बाजेड़ा। क्या बोलते हैं? बाजेड़ा बोलते हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, वनों को जलाकर की जाने वाली स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में क्या नहीं कहते, ये आपको इसमें बताना है। वनों को जलाकर की जाने वाली स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में क्या नहीं कहते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों क्या नहीं कहते हैं? तो दोस्तों देखिए चिमाता भी बोलते हैं, दजिया भी बोलते हैं, वालरा भी बोलते हैं, लेकिन बजादा नहीं बोलते। राइट आंसर इसका डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। अच्छा प्रश्न है ये भी। आगे देखिए इसमें निम्न में से कौन सी फसल भिन्न है? तो कौन सी फसल भिन्न है वो अपने को यहाँ पर बतानी है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मूंग, मोठ और उड़द, ये तीनों तो दोस्तों एक ही समय में की जाती है, लेकिन यहाँ पर मोठ इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये आपको इसमें याद रखना है। अच्छा प्रश्न है ये भी और काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आगे देखिए इसमें निम्न में से रबी की फसल कौन सी है? तो दोस्तों रबी की फसल कौन सी है? तो दोस्तों देखिए मैं आपको बताता हूं रबी की फसल को क्या बोलते हैं। तो दोस्तों इसको बोलते हैं उनालू। क्या बोलते हैं? उनालू, उ ना और लू। ठीक है, उनालू बोलते हैं रबी की फसल को। और रबी की फसल कौन कौन सी होती है? तो दोस्तों गेहूं, जौ, चना, मटर, मसूर, मेथी, इसबगोल, जीरा, धनिया, लहसुन, अदरक, हल्दी, सरसों, तारामीरा, अफीम, अलसी, तंबाकू, ये क्या है? ये दोस्तों रबी की फसल है। क्या है? रबी की फसल है। ठीक है, तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसमें से कौन सा है, आपको पता चल गया होगा यहाँ पर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मसूर। मसूर क्या है? तो ये दोस्तों रबी की फसल है। तो इसमें right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से रबी की फसल कौन सी नहीं है? तो रबी की फसल कौन सी नहीं है दोस्तों? यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सोयाबीन। सोयाबीन है ये क्या है? तो दोस्तों सोयाबीन है ये एक खरीफ की फसल है। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है, खरीफ की फसल है। और खरीफ की फसल को क्या बोलते हैं? तो दोस्तों श्यालू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? श्यालू। ठीक है, श्यालू, स या लू। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से एक से अधिक मौसम की फसल कौन सी है? एक से अधिक मौसम की फसल कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चावल। तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चावल। आगे देखिए इसमें जो, चना, सरसों, मटर, मसूर, सौंफ, धनिया आदि किस मौसम की फसलें हैं? तो दोस्तों जो, चना, सरसों, मटर, मसूर, सौंफ, धनिया, ये दोस्तों कौन से मौसम की फसलें हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें ये दोस्तों रबी की फसलें हैं। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये दोस्तों यहाँ पे आप रबी कर लेना, ठीक है, ये रबी की फसलें हैं।
गेहूं, जौ, चना, मसूर, मसूर, मेथी, इसबगोल, जीरा, धनिया, लहसुन, अदरक, सरसों, ये सभी क्या हैं? ये रबी की फसल हैं। तो इसमें राइट आंसर आप रबी कर लेना, डी नंबर का ऑप्शन रबी। आगे देखिए इसमें निम्न में से किस फसल को शालू की फसल कहते हैं? शालू की फसल बोलते हैं वो खरीफ की फसल को बोलते हैं। तो इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। और उनालू बोलते हैं रबी की फसल को, ठीक है। आगे देखिए निम्न में से किस फसल का उत्पादन कलम रोपण के माध्यम से किया जाता है? तो कलम रोपण के माध्यम से दोस्तों किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गन्ना। तो इसमें सी, सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें कल्याण सोना, सोनालिका, लाल बहादुर, सरबती, मंगला आदि किस फसल की किस्में है? कल्याण सोना, सोनालिका, लाल बहादुर, सरबती व मंगला आदि किस फसल की किस्में हैं? तो ये दोस्तों गेहूं की किस्में हैं। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, गेहूं की किस्में हैं। आगे देखिए रबी की फसलें और क्या कहलाती है? रबी की फसलें और क्या कहलाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रबी की फसल को कहते हैं उनालू। क्या बोलते हैं रबी की फसल को? तो दोस्तों उनालू बोलते हैं, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए इसमें उनचालीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन वर्तमान में किस जिले में होता है? बताइए, राजस्थान में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन वर्तमान में किस जिले में होता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों श्रीगंगानगर में। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से छाछा रोग किस फसल का रोग है? निम्न में से छाछा रोग है ये कौन सी फसल का रोग है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गेहूं का ये रोग है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राज्य में जौ का उत्पादन व क्षेत्रफल सर्वाधिक किस जिले का है? राज्य में जौ का उत्पादन व क्षेत्रफल सर्वाधिक किस जिले का है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जयपुर का। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए काग्या रोग किस फसल से संबंधित है? काग्या रोग है ये कौन सी फसल से संबंधित है? तो दोस्तों ये जौ से संबंधित है काग्या रोग। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए वर्तमान में बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो वो है दोस्तों कौन सा? तो वो है अलवर। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राज्य में बाजरे का सर्वाधिक क्षेत्र बोया जाने वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक बाजरा है वो बोया कहाँ पर जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बोया बाड़मेर में जाता है, लेकिन सर्वाधिक उत्पादन होता है अलवर में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए राज्य के किस भाग में मक्का का उत्पादन अधिक होता है? मक्का का उत्पादन है वो दोस्तों कौन से भाग में होता है यह आपको इसमें बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मक्का का उत्पादन है वो मेवाड़ क्षेत्र में होता है। कहाँ पर होता है? मेवाड़ क्षेत्र में। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों इसमें छियालीस नंबर का प्रश्न है, राज्य में अखिल भारतीय समन्वित जवार अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? राज्य में अखिल भारतीय समन्वित जवार अनुसंधान केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों कहाँ पर? तो ये वल्लभ नगर में स्थित है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वल्लभ नगर में। आगे देखिए, राज्य में जवार का अधिकतम उत्पादन कहाँ पर होता है? राज्य में जवार का अधिकतम उत्पादन है ये कहाँ पर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अजमेर में होता है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अजमेर में जवार का उत्पादन सर्वाधिक होता है। आगे देखिए, राजस्थान में चावल किस मौसम की फसल है? तो चावल है ये कौन सी मौसम मौसम की फसल है? तो ये दोस्तों खरीफ की फसल है चावल। जून जुलाई से दोस्तों सितंबर अक्टूबर तक ये बोई जाती है। तो इसमें इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ये खरीफ की फसल है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में चावल के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल किस जिले का है? बताइए, राजस्थान में चावल के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल किस जिले का है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बांसवाड़ा का। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सफेदा तथा लकड़ा नामक किस्में निम्न में से किस फसल की है? बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से देखिए, और चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से देखिए। देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चावल। ठीक है, ये चावल की किस्में है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है A number sorry C number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें राजस्थान में चने का उत्पादन निम्न में से किस क्षेत्र में अधिक होता है? चने का उत्पादन है वो निम्न में से किस क्षेत्र में अधिक उत्पादन होता है चने का? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उत्तरी क्षेत्र में। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राज्य में चना का सर्वाधिक उत्पादन व क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? अभी मैंने आपको बताया उत्तरी क्षेत्र, तो बीकानेर चूरू इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए सॉरी बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, बीकानेर चूरू। आगे देखिए, इसमें राजकिरण किस फसल की उन्नत किस्म है? बताइए, राजकिरण किस फसल की उन्नत किस्म है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जो कि ये उन्नत किस्म है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में मटर उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा जिला है? मटर उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा जिला है? तो वो है दोस्तों जयपुर। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें राजस्थान में मसूर का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? तो मसूर का उत्पादन सर्वाधिक होता है दोस्तों ये बूंदी जिले में होता है। कहाँ पर होता है? बूंदी में होता है मसूर का सर्वाधिक उत्पादन। आगे देखिए, राजस्थान के किस जिले में मोट का उत्पादन अधिक होता है? तो मोट का उत्पादन है वो सर्वाधिक होता है दोस्तों, बताइए चूरू में होता है दोस्तों मोट का उत्पादन सर्वाधिक है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों, अपना इसमें राष्ट्रीय फसल विकास परियोजना कब संचालित की गई? राष्ट्रीय फसल विकास परियोजना है ये कब संचालित की गई? ये संचालित की गई दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में। उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में दोस्तों ये राष्ट्रीय फसल विकास परियोजना है ये शुरू की गई, ठीक है। और उन्नीस सौ चौहत्तर पिचहत्तर में दोस्तों दलहन विकास कार्यक्रम है वो शुरू की गई थी और उसी के स्थान पर केंद्र सरकार ने दोस्तों राष्ट्रीय दलहन विकास परियोजना संचालित की उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में। इस प्रश्न का राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अट्ठावन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राष्ट्रीय दलहन विकास परियोजना में केंद्र तथा राज्य का खर्च अनुपात कितना है, बताइए। यहाँ पे पूछा गया है दोस्तों राष्ट्रीय दलहन विकास परियोजना में केंद्र और राज्य का खर्च अनुपात कितना है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें साठ अनुपात चालीस है। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से दलहन फसल नहीं है, तो दलहन फसल है वो कौन सी नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बाटला, तूर, मोठ, ये तीनों है वो क्या है, ये दलहन फसलें हैं, ठीक है। यहाँ पे राई है, ये दलहन फसल नहीं है। दोस्तों दलहन फसलें कौन कौन सी है? चना, मूंग, मोठ, उड़द, मटर, मसूर, ये क्या है? दलहन फसलें हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर राई। आगे देखिए इसमें देखिए राई किस प्रकार की फसल है? तो दोस्तों राई है ये कौन से प्रकार की फसल है? तो ये फसल है दोस्तों कौन से प्रकार की? तो ये दोस्तों तिलहन फसल है। कौन सी फसलें हैं? तिलहन फसल है राई, अलसी, रतनजोत, सोयाबीन, तिल, मूंगफली, सरसों, तारामीरा, सूर्यमुखी, ये क्या है? तिलहन फसलें हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए राजस्थान में मूंगफली उत्पादन करने वाला प्रथम जिला कौन सा है? मूंगफली उत्पादन करने वाला प्रथम जिला है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें बीकानेर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। पहले जयपुर है वो प्रथम स्थान पर था, वर्तमान में बीकानेर जिला है वो प्रथम स्थान पर है। आगे देखिए इसमें राजस्थान का राजकोट किसे कहा जाता है? पता चल गया होगा आपको। राजस्थान का राजकोट जहां पर मूंगफली सबसे ज्यादा उत्पादित होती है तो वो कहते हैं दोस्तों बीकानेर के अंदर लूणकरण लूणकरणसर है एक नामक स्थान है, वहां पर दोस्तों राजस्थान में अच्छी मूंगफली उत्पादन के कारण इसे राजस्थान का राजकोट कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर।
आगे देखिए, भारत में सरसों उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? प्रथम स्थान है वो दोस्तों राजस्थान का है, इसमें प्रथम स्थान सरसों उत्पादन में, C number option right answer. आगे देखिए, भारत की लगभग कितनी सरसों राजस्थान में उत्पादित होती है? तो कितनी सरसों राजस्थान में उत्पादित होती है भारत की लगभग? तो दोस्तों भारत की 45% अकेले राजस्थान में उत्पादित होती है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, सरसों किस मौसम की फसल है? सरसों किस मौसम की फसल है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये रबी की फसल है सरसों। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, सरसों रबी की फसल है। आगे देखिए, इसमें सफेद रोली किस फसल का रोग है? सफेद रोली है ये कौन सी फसल का रोग है, ये आपको इसमें बताना है। देखिए चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सरसों का रोग है दोस्तों सफेद रोली। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 67 नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, राजस्थान में वर्तमान में सरसों का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? सरसों का उत्पादन है वो सर्वाधिक दोस्तों अलवर में होता है। कहां पर होता है? अलवर में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर अलवर में। आगे देखिए, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, काफी बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र है वो कहां पर स्थित है बताइए। तो दोस्तों ये सर सेवर भरतपुर में है। इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। ठीक है, सेवर भरतपुर में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। और तबीजी अजमेर के अंदर दोस्तों बीजीय मसालों से संबंधित है केंद्र है। और बाजरा अनुसंधान केंद्र बाड़मेर में है, चावल अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा में है, मक्का अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा में है, जवार अनुसंधान केंद्र वल्लभनगर उदयपुर में है, इसबगोल अनुसंधान केंद्र जोधपुर में है, राज्य कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा जयपुर में है, खजूर अनुसंधान केंद्र बिछावाला बीकानेर में है। ठीक है, काजरी जोधपुर में, आफरी जोधपुर में, ये भी आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए इसमें सेवर नामक स्थान कहाँ पर है? अभी मैंने आपको बताया दोस्तों सेवर नामक स्थान है वो कहाँ पर है? भरतपुर में है। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी फसल दलहन तथा तिलहन गुणों वाली है बताइए। अच्छा प्रश्न है, चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सोचिए क्या होगा इस प्रश्न का राइट आंसर। तो दोस्तों देखिए इसमें सोयाबीन है, ये दोस्तों दलहन और तिलहन दोनों गुणों वाली फसल है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सोयाबीन किसका प्रमुख स्रोत है बताइए। तो दोस्तों सोयाबीन है ये किसका प्रमुख स्रोत है? तो ये प्रोटीन का प्रमुख स्रोत है।
डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के कौन से भाग में सोयाबीन का उत्पादन अधिक होता है? राजस्थान के कौन से भाग में सोयाबीन का उत्पादन अधिक होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें हाड़ौती में। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हाड़ौती में। आगे देखिए, इसमें राजस्थान में सोयाबीन उत्पादन की दृष्टि से प्रथम जिला कौन सा है? तो प्रथम जिला है दोस्तों इसमें झालावाड़। तो इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा। आगे देखिए 74 नंबर का प्रश्न है, निम्न में से किस फसल का उपयोग रेशा प्राप्त करने में तथा तेल प्राप्त करने के लिए किया जाता है? निम्न में से किस फसल का उपयोग रेशा प्राप्त करने में तथा तेल प्राप्त करने के लिए किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अलसी। अलसी का उपयोग है वो रेशा प्राप्त करने के लिए और तेल प्राप्त करने के लिए भी किया जाता है। C number option right answer. आगे देखिए, राजस्थान में अलसी का सर्वाधिक उत्पादन तथा क्षेत्रफल किस जिले का है? तो दोस्तों सर्वाधिक उत्पादन और क्षेत्रफल अलसी का राजस्थान में कौन से जिले का है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें नागौर का। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तिल किस मौसम की फसल है? तिल है ये दोस्तों खरीफ की फसल है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, खरीफ की फसल है तिल। आगे देखिए, राजस्थान में तिल का सर्वाधिक उत्पादन तथा क्षेत्रफल किस जिले का है? राजस्थान में तिल का सर्वाधिक उत्पादन तथा क्षेत्रफल किस जिले का है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पाली का। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पाली का। आगे देखिए, इसमें अरंडी फसल का उत्पादन वर्तमान में किस जिला समूह में अधिक है? अरंडी फसल का उत्पादन वर्तमान में किस जिला जिला समूह में अधिक है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें जालोर सिरोही बाड़मेर में। जालोर सिरोही बाड़मेर में। तो इसमें C number sorry D number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें तिलहन उत्पादन कार्यक्रम में केंद्र और राज्य का आर्थिक सहयोग कितना है? तिलहन उत्पादन कार्यक्रम में केंद्र व राज्य का आर्थिक सहयोग कितना है? तो आर्थिक सहयोग है वो है दोस्तों इसमें साठ अनुपात चालीस का। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सिट्रल्स कोलोसिथन्स किस प्रचलित फसल का नाम है? सिट्रल्स कोलोसिथन्स किस प्रचलित फसल का नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है इसमें तुम्बा। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तुम्बा किस क्षेत्र में बोई जाती है? तुम्बा कौन से क्षेत्र में बोई जाती है? तो दोस्तों पश्चिमी क्षेत्र में बोई जाती है तुम्बा। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से किस फसल के फलों का उपयोग पशु आहार, मुरब्बा बनाने में, दवाई बनाने में किया जाता है? बताइए, निम्न में से किस फसल के फूलों का उपयोग पशु आहार, मुरब्बा बनाने में, दवाइयाँ बनाने में किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें तुम्बा। तुम्बा का उपयोग है वो दोस्तों फलों का उपयोग पशु आहार और मुरब्बा बनाने में और दवाइयाँ बनाने में किया जाता है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों तुम्बा के फलों को बकरी आहार के रूप में खाती है। फलों का गुद्दा मुरब्बा बनाने में यूज किया जाता है और दवाइयों और पशु आहार में भी प्रयुक्त होता है। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए इसमें तुम्बा फसल किस रूप में होती है? दोस्तों तुम्बा फसल है वो कौन से रूप में होती है? तो ये होती है दोस्तों बेल के रूप में होती है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से किस फसल के बीजों के तेल का उपयोग स्नेहक तेल तथा प्रसाधन सामग्री के रूप में होगा? निम्न में से किस फसल के बीजों का उपयोग स्नेहक तेल तथा प्रसाधन सामग्री के रूप में होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जोजोबा। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जोजोबा। आगे देखिए सूरजमुखी किस मौसम की फसल है? सूरजमुखी है ये कौन से मौसम की फसल है? तो दोस्तों ये रबी की फसल है सूरजमुखी। ठीक है, याद रखना ये रबी की फसल है, तो यहाँ पे डी नंबर का ऑप्शन कर लेना, सूरजमुखी है ये रबी की फसल है। आगे देखिए इसमें राजस्थान में जोजोबा का उत्पादन किस क्षेत्र में किया जाता है? तो जोजोबा का उत्पादन है वो सर्वाधिक है कौन से क्षेत्र में किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बताइए कौन सा? तो वो है दोस्तों रेगिस्तान में किया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए इसमें किस फसल को बनिया भी कहा जाता है, यानी कि कौन सी फसल को दोस्तों बनिया कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बनिया फसल बोलते हैं किसको? तो ये बोलते हैं कपास को, कपास को बनिया फसल बोलते हैं। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए नरमा किस्म किस फसल की किस्म है? नरमा किस्म किस फसल की किस्म है? तो दोस्तों ये कपास की किस्म है नरमा। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए कपास के बीज क्या कहलाते हैं? कपास के बीज दोस्तों क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों ये कहलाते हैं बिनोला। C number option right answer हो जाएगा बिनोला। आगे देखिए राजस्थान के श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ तथा बांसवाड़ा जिलों में किस किस्म के कपास की खेती की जाती है? तो किस किस्म के कपास की खेती की जाती है? तो वो है दोस्तों अमेरिकन कपास की खेती की जाती है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान में कपास का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? तो राजस्थान में कपास का सर्वाधिक उत्पादन है वो कहाँ पर होता है? तो यह होता है हनुमानगढ़ में। ये नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा हनुमानगढ़ में। आगे देखिए निम्न में से साठा किसे कहते हैं? साठा, साठा बोलते हैं दोस्तों गन्ना को बोलते हैं साठा। ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए वर्तमान में राजस्थान में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? तो गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन होता है श्री गंगानगर में। कहाँ पर होता है?
श्री गंगानगर में। आगे देखिए, लाल सड़न रोग सामान्यतः किस फसल का रोग है? तो ये दोस्तों गन्ने का रोग है, ये लाल सड़न रोग। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गन्ना किस मौसम की फसल है? तो दोस्तों गन्ना है ये वार्षिक मौसम की फसल है, तो इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गन्ना क्या है? तो दोस्तों गन्ना काफ़ी बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, गन्ना क्या है? तो गन्ना एक घास है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, गन्ना एक घास है। आगे देखिए, गन्ना कब बोया जाता है? तो दोस्तों गन्ना है ये कब बोया जाता है? तो ये बोया जाता है दोस्तों दिसंबर जनवरी में ये गन्ना है ये बोया जाता है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अफीम किस मौसम की फसल है? अफीम कौन से मौसम की फसल है? तो ये दोस्तों खरीफ की फसल है अफीम। B number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए, अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? अफीम कौन से पौधे, सॉरी, अफीम पौधे के कौन से भाग से प्राप्त होती है? तो दोस्तों कच्चे फल से प्राप्त होती है दोस्तों अफीम। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अफीम का पक्का फल क्या कहलाता है? अफीम का पक्का फल है वो क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों डोडा। इसमें ए नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अफीम का पक्का फल क्या कहलाता है? डोडा कहलाता है। तो दोस्तों ये आज मैंने आपको जो टॉप सौ प्रश्न है वो कृषि से संबंधित कंप्लीट करवा दिए हैं और आज अपना राजस्थान भूगोल में दस नंबर का चैप्टर है वो समाप्त हो चुका है। अगर आपने पिछली नौ क्लासें नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान भूगोल टॉपिक वाइज क्वेश्चन के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछली जो नौ क्लासें हैं वो जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।